नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में राजस्व कर्मियों की हड़ताल खत्म। राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के अधिकारियों के साथ सोमवार को हुई वार्ता में राजस्व कर्मियों की अधिकतर मांगों पर सहमति बन गई है। इसके साथ ही चौवन दिनों से चली आ रही हड़ताल खत्म हो गई है। सोमवार को विभाग के सचिव और Jharkhand राज्य राजस्व उप निरीक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल की वार्ता हुई। इसमें ग्रेड पे बढ़ाने की मांग पर वार्ता हुई। बाद में यह निर्णय लिया गया है कि ग्रेड पे 2000 से 2400 करने के लिए एक कमेटी का गठन किया जाएगा। कमेटी में राजस्व विभाग, वित्त विभाग तथा कार्मिक प्रशासनिक सुधार विभाग के एक एक सदस्य होंगे। संघ का एक सदस्य भी कमेटी में शामिल होगा। कमेटी के निर्णय के आलोक में विभाग के स्तर पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। इस पर भी सहमति बनी है कि कमेटी दो महीने में रिपोर्ट देगी। अन्य मांगों पर सहमति बनने के बाद संघ के राज्य अध्यक्ष अमर किशोर प्रसाद सिन्हा और विभाग के संयुक्त सचिव दशरथ चंद्र दास ने संयुक्त रूप से हस्ताक्षर कर हड़ताल समाप्ति की घोषणा की है। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता बढ़ते ही पहाड़ों पर बर्फबारी शुरू हो गई है। अब इसका असर मैदानी इलाकों में भी दिखेगा। बर्फीली हवाएं इस ओर भी आएगी, जिससे धनबाद के आसपास का रात का मौसम सर्द होगा। मौसम विभाग ने अगले तीन चार दिनों में आबो हवा में बदलाव के संकेत दिए हैं। जारी अपडेट के मुताबिक अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इसके बाद अगले तीन दिनों में दो से तीन डिग्री की गिरावट आने के आसार हैं। बता दें, मंगलवार को न्यूनतम तापमान 18 डिग्री पर है, जिससे शनिवार तक 14 डिग्री तक पहुंचने की संभावना है। Jharkhand के पारा शिक्षकों ने नियुक्ति नियमावली में लगाई आग। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के आह्वान पर टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों ने मंगलवार को हाल ही में गठित सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली की प्रतियां जलाकर विरोध प्रकट किया। यह कार्यक्रम पूरे राज्य में आयोजित किया गया। टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षक परीक्षा लेने की जगह सीधे समायोजन की मांग कर रहे हैं। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रमोद कुमार और महासचिव मोहन मंडल ने कहा है कि यह नियमावली राज्य सरकार द्वारा जबरन थोपा जा रहा है। शिक्षा मंत्री से कई दौरे की वार्ता में टेट सफल सहायक अध्यापकों को समायोजित कर वेतनमान देने पर सहमति बनी थी, लेकिन उस वार्ता से शिक्षा मंत्री मुकर रहे हैं। अब नई नियुक्ति नियमावली के तहत विज्ञापन निकालने की बात कर रहे हैं। उनके अनुसार महाअधिवक्ता भी टेट सफल पारा शिक्षकों को समायोजन कर वेतनमान की अनुशंसा कर चुके हैं।
Jharkhand में 100 करोड़ की अघोषित संपत्ति का पता चला। Jharkhand में पिछले तीन दिनों तक चली आयकर विभाग की छापेमारी में 100 करोड़ रुपए के निवेश की जानकारी मिली है। तीन दिनों तक की गई छापेमारी के बाद आयकर विभाग ने मंगलवार को इस बारे में बयान जारी कर जानकारी साझा की है। आयकर विभाग की टीम ने Jharkhand में 50 से अधिक ठिकानों पर छापेमारी की थी। यह छापेमारी Ranchi, गोड्डा, बेरमो, dumka, जमशेदपुर, चाईबासा के अलावा बिहार के पटना और उत्तर प्रदेश के गुरुग्राम और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में हुई थी। इस छापेमारी के दौरान दो करोड़ रुपए से अधिक नकदी भी जब्त हुआ था। अजीम प्रेमजी की पहल से निजी स्कूलों को मात देंगे सरकारी स्कूल। प्राइवेट स्कूलों की तर्ज पर सरकारी स्कूलों में पढ़ाई की कवायद Jharkhand में शुरू हो गई है। Jharkhand सरकार और अजीम प्रेमजी फाउंडेशन ने मिलकर यह अनूठी पहल की है। बता दें, प्रथम चरण में Jharkhand के अस्सी स्कूलों का चयन किया गया। इन सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को अजीम प्रेमजी फाउंडेशन की ओर से प्रशिक्षित किया जा रहा है। इनमें Ranchi जिले के पाँच स्कूल शामिल किए गए हैं। इन स्कूलों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने की कोशिश की जाएगी। Jharkhand आदर्श विद्यालय कार्यक्रम नाम दिया गया है। इनमें माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के स्कूलों को रखा गया है। पलामू के तीन माओवादियों पर इनाम की घोषणा। पलामू के तीन माओवादियों पर राज्य सरकार ने इनाम की घोषणा की है। इनमें छतरपुर के दो जोनल कमांडर व विश्रामपुर के एक सब जोनल कमांडर के नाम शामिल है। अभिजीत यादव उर्फ सोनू यादव एवं गोदराय यादव उर्फ संजय यादव के नाम पर दस दस लाख रुपए के इनाम की घोषणा की गई है। माओवादी संगठन में से ये दोनों जोनल कमांडर के पद पर हैं। नक्सली रविंद्र मेहता उर्फ छोटा व्यास पर पाँच लाख रुपए के इनाम की घोषणा की गई है। अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन में सरना कोड पर बोले cm Hemant. cm Hemant Soren ने बोकारो के ललपनिया में बाईसवें अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा है कि आदिवासी समाज आज भी सामाजिक, आर्थिक व शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ है। हमें इन सबसे आगे आना होगा, जागरूक होना होगा। वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा आदिवासी संताल समाज है। इसके बावजूद आईएएस, आईपीएस, जज, वकील, डीएसपी, डॉक्टर, इंजीनियर नहीं बन पा रहे हैं। लेकिन अब धीरे धीरे कुछ परिवर्तन दिख रहा है। वह सरकारी नौकरियों में हमारे लोग आ रहे हैं। हमारी सरकार ने सरना कोड का प्रस्ताव पारित कर केंद्र के पास भेज दिया है। भारत का पहला राज्य Jharkhand है जिसने सरना कोड का प्रस्ताव पारित कर केंद्र को भेजा है। वहीं सीएम ने कहा है कि जब तक हमारा समाज जागरूक होकर सामाजिक, आर्थिक व शैक्षणिक रूप से सबल नहीं होगा, तब तक हमारा सही रूप से उत्थान संभव नहीं है। पलामू टाइगर रिजर्व में 11000 वोल्ट करंट लगाकर हाथी को मारा। पलामू टाइगर रिजर्व के गारू पश्चिमी रेंज के लाभर गांव के समीप 30 वर्षीय नर हाथी को 11000 वोल्ट की तार से करंट लगाकर मार दिया।
मंगलवार को शहादुर सिंह के खेत में हाथी के शव को वन विभाग ने बरामद किया है। इस मामले में शहादुर सिंह की पत्नी इस्मतिया देवी और नारायण सिंह को गिरफ्तार किया गया। वहीं शहादुर सिंह फरार है। आशंका व्यक्त की जा रही है कि हाथियों के खेत में आकर फसल नष्ट करने से परेशान लोगों ने बिजली करंट देकर उनकी मौत की घाट उतार दिया होगा। इधर शहादुर सिंह के खेत में हाथी को मारने के बाद बिजली के तार को झाड़ियों में छिपा कर रख दिया गया था। हाथी के मारे जाने की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने सर्च अभियान के दौरान बिजली के तार को झाड़ियों से बरामद किया है। Jharkhand में जीरो बैलेंस के कारण पेनाल्टी के तौर पर बैंकों ने निकाले स्टूडेंट किट के पैसे। Jharkhand के कुल चौंतीस हज़ार आठ सौ पचास प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में संचालित एसएमसी के बैंक खातों से मिनिमम बैलेंस मेंटेनेंस के पेनाल्टी के तौर पर राज्य के स्कूलों के बैंक खातों से पेनाल्टी के तौर पर करोड़ों रुपए काट लिए गए हैं। वह भी तब जब Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने 11 जून 2021 को एक पत्र जारी कर बैंकों को स्पष्ट रूप से यह निर्देश दिया था कि स्कूल खाते में मिनिमम बैलेंस मेंटेनेंस के नाम पर पेनाल्टी की शर्त को शिथिल की जाए। इसका खुलासा तब हुआ जब सरकार की ओर से समग्र शिक्षा अभियान के तहत पहली से आठवीं क्लास तक के बच्चों के स्टूडेंट किट की राशि के एवज में अट्ठाईस पॉइंट सात एक करोड़ की राशि जारी की गई, लेकिन स्कूलों में जब प्रति छात्र संख्या के आधार पर दी गई राशि की गणना की गई तो छात्र संख्या के हिसाब से यह काफ़ी कम थी। Jharkhand में राष्ट्रपति शासन की मांग पर अर्जुन मुंडा ने कही बड़ी बात। Jharkhand के पूर्व सीएम रघुवर दास द्वारा Jharkhand में राष्ट्रपति शासन की मांग पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि जनता का सुरक्षित होना और सुरक्षित महसूस करना जरूरी है। पिछली घटनाओं से लग रहा है कि प्रशासन और पुलिस सही ढंग से कार्य नहीं कर पा रही है, जिसके कारण राज्य में अपराध बढ़ गए हैं। जनता का सुरक्षित होना और सुरक्षित महसूस करना जरूरी है। पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी को सहयोग करने के बजाय गुमराह कर रहे हैं। राज्य की भोली भाली आदिवासी जनता को भड़काने का भी काम कर रहे हैं। केंद्रीय एजेंसी को खुलेआम चुनौती भी दे रहे हैं। हेमंत सोरेन आतंक का राज कायम करना चाह रहे हैं, संविधान कानून को नहीं मान रहे हैं। cm Hemant गुरु ग्रंथ साहिब के स्थापना स्थल पर माथा टेके। गुरु नानक जयंती पर Jharkhand में उत्साह का माहौल है। प्रकाश उत्सव पर Ranchi के गुरु नानक स्कूल पहुँचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आज ऐतिहासिक और पवित्र दिन है। इस पवित्र दिन को गुरु पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है। मुझे भी इस परिसर में गुरु ग्रंथ साहिब के स्थापना स्थल पर माथा टेकने का मौका मिला। वैसे मैं यहाँ कई बार आ चुका हूँ। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि वैश्विक संकट, कोरोना संक्रमण काल तथा अन्य विकट परिस्थितियों में सिख समुदाय गरीब जरूरतमंद लोगों के बीच मजबूती के साथ खड़ा रहता है।
सुजीत मुंडा का सुबह की फ्लाइट छूटने पर खेल निदेशालय ने क्रिकेटर को भेजा Bengaluru. Blind cricket world cup team में चयनित सुजीत मुंडा को खेल निदेशालय द्वारा एयर टिकट बुक कराकर बिरसा मुंडा एयरपोर्ट Ranchi से बेंगलुरु के लिए रवाना किया गया। इस दौरान एयरपोर्ट पर खेल निदेशालय के पदाधिकारी उपस्थित थे। आपको बता दें कि देर से एयरपोर्ट पहुंचने के कारण सुजीत मुंडा की सुबह की फ्लाइट छूट गई थी। कुछ दिन पहले ही मुख्यमंत्री द्वारा उन्हें खेल किट देने के साथ साथ सरकारी सुविधाएं देने की भी घोषणा की गई थी। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन से पिछले दिनों उनके Ranchi के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में सुजीत मुंडा ने मुलाकात की थी। राष्ट्रपति के खूंटी आगमन को लेकर तैयारियां। Jharkhand स्थापना दिवस और भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर 15 नवंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के खूंटी और उलिहातू आगमन को लेकर तैयारियां तेज कर दी गई है। कार्यक्रम के आयोजन और सुरक्षा व्यवस्था को लेकर खूंटी और उलिहातू में युद्ध स्तर पर कार्य किए जा रहे हैं। मंगलवार को Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह और डीजीपी नीरज सिन्हा सहित अन्य अधिकारियों ने तैयारियों का जायजा लिया। बता दें, Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह व डीजीपी नीरज सिन्हा सबसे पहले खूंटी के बिरसा कॉलेज स्थित बिरसा फुटबॉल स्टेडियम पहुंचे। cm Hemant आईपीएचसी की सौवीं वर्षगांठ में हुए शामिल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि इंटरनेशनल पेंटेकोस्टल होलीनेस चर्च विगत 100 साल से सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब, जरूरतमंद, पिछड़े, कमजोर तथा आदिवासी समाज के उत्थान के लिए कार्य कर रही है। यह संस्थान ऐसे वर्ग के लोगों को अपने पैरों पर खड़ा कर उन्हें बल देने का काम कर रही है। Jharkhand अत्यंत पिछड़े राज्यों में से एक माना जाता है। सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में बसने वाले लोग कठिन जीवन से गुजरते हैं। ऐसे लोगों के बीच पहुंचकर आपकी संस्था उन्हें मार्गदर्शन देकर आगे बढ़ाने की ताकत दे रही है। आज मैं इस मंच के माध्यम से आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। रिम्स बिना फीस के कराएगा रिकॉर्ड ऑफिसर्स और टेक्नीशियन की पढ़ाई। Ranchi के रिम्स ने एक यूनिक का कोर्स डिजाइन किया है। संस्था ने न केवल कोर्स डिजाइन किया है बल्कि पहले बैच में एडमिशन की शुरुआत भी कर दी है। इसे लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक इस कोर्स को करने के इच्छुक उम्मीदवार 31 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। वहीं कोर्स से संबंधित विस्तृत जानकारी संस्थान के वेबसाइट से ली जा सकती है। रिम्स की ओर से डिजाइन किया गया यह कोर्स रिकॉर्ड ऑफिसर्स और टेक्नीशियन से जुड़ा हुआ है। इस कोर्स को पूरा करने वाले लोग किसी भी हॉस्पिटल के मेडिकल रिकॉर्ड डिपार्टमेंट में नौकरी कर सकते हैं। एनटीपीसी नॉर्थ कर्णपुरा से बिजली उत्पादन कभी भी। NTPC north Karanpura power plant शीघ्र ही फुल लोड बिजली ट्रायल आरंभ करेगा। ट्रायल 15 नवंबर के आसपास शुरू किया जाएगा। बताया गया है कि पहले बहत्तर घंटे तक प्लांट से कुल क्षमता का बिजली उत्पादन किया जाएगा। उत्पादित बिजली नॉर्थ कर्णपुरा चंदवा लाइन को दिया जाएगा। यहाँ से बेड़ो ग्रिड को भी बिजली मिलेगी, जिससे Jharkhand को बिजली आएगी। वहीं चंदवा गया लाइन से बिहार को भी बिजली मिलेगी। बताया गया है कि बहत्तर घंटे के ट्रायल के बाद बिजली उत्पादन को नियमित कर दिया जाएगा, यानी ग्रिडों को बिजली आपूर्ति निरंतर होती रहेगी।
उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान व सरना कोड पर बोले cm Hemant. cm Hemant ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लाया है, इसको बचाना होगा। 20 साल डबल इंजन की सरकार रही है, लेकिन इन लोगों ने आदिवासियों के लिए सरना कोड नहीं लाया। हमारी सरकार ने सरना कोड का प्रस्ताव पारित कर केंद्र के पास भेज दिया है। भारत का पहला राज्य Jharkhand है जिसने सरना कोड का प्रस्ताव पारित कर केंद्र को भेजा। आज सरकार व अधिकारी गांव तक भी जा रहे हैं, गरीबों को पेंशन मिल रही है, विधवा व वृद्धा का पेंशन के लिए कानून बनाया। आज हमारे समाज के जितने बच्चे विदेश में पढ़ रहे हैं, इस पर चिंतन मनन करें व बच्चों की शिक्षा पर जोर दे। हमारी सरकार आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक समाज से जुड़े लोगों को विदेश पढ़ाई के लिए भेज रही है। आने वाले पाँच दस साल बाद इसका परिणाम देखने को मिलेगा। पलामू का कोयल पुल का नाम पूरनचंद्र सेतु। पलामू के कोयल पुल का नाम अब पूरनचंद्र सेतु के नाम से जाना जाएगा। मंगलवार को मेयर अरुणा शंकर ने निगम बोर्ड से नामांकन पारित कराते हुए पलामू के गांधी कहे जाने वाले स्वर्गीय पूरनचंद्र को उनकी संतानवीं जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। इनके साथ ही पूरनचंद्र के अनुयायियों की वर्षों पुरानी मांग पूरी हुई। कोयल नदी के ऊपर तत्कालीन डाल्टनगंज शहर से शाहपुर होते हुए गढ़वा को जोड़ने वाली इस पुल का शिलान्यास उस समय पूरनचंद्र द्वारा ही किया गया था। पूरनचंद्र अविभाजित बिहार सरकार के खान मंत्री भी थे। उन्होंने खनन और राजस्व विभाग से इस पुल का निर्माण कराया था। सरायकेला में पुलिस हिरासत में नाबालिग की मौत मामला। सरायकेला पुलिस थाना की हिरासत में गत 2 नवंबर को नाबालिग मोहन मुर्मू की संदिग्ध परिस्थिति में मौत के छह दिन बाद उससे मुक्ति मिली है। मंगलवार को जिला प्रशासन एवं परिजनों के समझौता के बाद मृतक के परिजनों में पिता दुबाई मुर्मू एवं माता सपरा मुर्मू को जहां तीन लाख की सहायता राशि सरायकेला जिला प्रशासन द्वारा दिया गया, वहीं प्रशासन के आश्वासन पर परिजन शव के अंतिम संस्कार कराने को राजी हो गए और एमजीएम से शव लेकर स्वर्णरेखा बर्निंग घाट में उनका अंतिम संस्कार किया गया। सरकार के खिलाफ भाजपा का प्रदर्शन। पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगावा प्रखंड कार्यालय में भाजपा की ओर से एक दिवसीय प्रदर्शन किया गया। यह प्रदर्शन महागठबंधन की सरकार में व्याप्त कुशासन, भ्रष्टाचार, तुष्टीकरण, धर्मांतरण, विकास विरोधी, खनन लूट आदि जन विरोधी नीतियों के नाम पर किया गया। भाजपा सरकार का लगातार विरोध इस तरह का प्रदर्शन करते हुए कर रही है। इसी के तहत बंदगावा प्रखंड कार्यालय में बंदगावा मंडल अध्यक्ष राजेंद्र मछुआ के अध्यक्षता में विरोध प्रदर्शन किया गया। Jharkhand में संताली स्पोकन कोर्स का शुभारंभ। सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय की इकाई संताल अकादमी में सोमवार से संताली स्पोकन कोर्स का शुभारंभ कर दिया गया है। कुलपति प्रोफेसर सोना झरिया मिंज की अध्यक्षता में आयोजित समारोह में संताल अकादमी द्वारा चलाए जाने वाले नब्बे दिनों की आधारभूत बोलचाल संताली पाठ्यक्रम की शुरुआत की गई। कुलपति ने कहा है कि संताल परगना के संदर्भ में संताली रीढ़ की हड्डी है। बहुत सारे लोग संताली भाषा सीखना चाहते हैं, लेकिन उनको अवसर नहीं मिल पाता।
इसलिए पाठ्यक्रम के शुरू होने से हम लोगों ने सबको अवसर प्रदान किया है। इनकी संताली भाषा सीखने की सपने साकार होगा। चतरा में ग्रामीणों ने जमादार को पीट पीट कर फाड़ा वर्दी। Jharkhand के चतरा जिला मुख्यालय से महज चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित सदर थाना क्षेत्र के सिंहपुर गांव मंगलवार को रण क्षेत्र बन गया। ग्रामीणों ने सदर थाना के सहायक अवर निरीक्षक शशिकांत ठाकुर को बंधक बना लिया और उनके साथ जमकर अभद्र व्यवहार किया गया। मारपीट के साथ साथ वर्दी फाड़कर उन्हें अर्धनग्न कर दिया गया। सहायक अवर निरीक्षक को ग्रामीणों से मुक्त कराने के क्रम में पुलिस वालों ने लाठी चलाई तो ग्रामीण और उग्र हो गए तथा पथराव प्रारंभ कर दिया, जिसमें पांच जवान जख्मी भी हो गए हैं और पुलिस के तीन वाहनों को क्षतिग्रस्त कर दिया गया। अथक प्रयास के बाद सहायक अवर निरीक्षक को ग्रामीणों से मुक्त कराया गया। संयुक्त सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा का परिणाम जारी। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने संयुक्त सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा का अंतिम परिणाम सोमवार को देर रात जारी कर दिया है। यह परिणाम साक्षात्कार के आधार पर जारी किया गया है। इसमें कुल 609 अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं। इनमें 514 अभ्यर्थियों का चयन सिविल इंजीनियरिंग तथा पंचानवे का चयन मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए हुआ है। सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति पथ निर्माण विभाग, जल संसाधन तथा पेयजल एवं स्वच्छता विभाग में होगी। आयोग द्वारा जारी परिणाम में कहा गया है कि यह परिणाम Jharkhand उच्च न्यायालय के वाद संख्या एल पी ए दो सौ बानवे बाई दो हज़ार बाईस में पारित न्यायादेश से प्रभावित होगा। तीस करोड़ की लागत से लुगुबुरु का कराया जाएगा विकास। Jharkhand पर लुगु बाबा की कृपा है, जिस कारण राज्य काफ़ी तेजी से प्रगति कर रहा है। लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ के विकास के लिए तीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। उक्त बातें मंगलवार को बेरमो अनुमंडल के ललपनिया स्थित लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगढ़ में आयोजित सरना धर्म महासम्मेलन में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कही। वहां मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए उन्होंने कार्तिक पूर्णिमा, गुरु नानक जयंती और लुगुबुरु घंटाबाड़ी के वार्षिक पूजन समारोह की शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि सभी आदिवासियों को अपनी परंपरा का निर्वाह करना चाहिए। संथालियों की जड़ें जहां विकसित हुई वह आस्था का महाकेंद्र है। यहाँ के वार्षिक अनुष्ठान में हिस्सा लेने के लिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन देश विदेश से लाखों श्रद्धालु यहाँ पहुँचते हैं। कोडरमा में चमकी बुखार से तीन बच्चों की मौत। कोडरमा जिला के सुदूरवर्ती सतगावां प्रखंड की मीरगंज पंचायत के झरगांव में पाँच दिनों के अंदर तीन बच्चों की मौत हो गई है। बच्चों की अचानक इस तरह से मौत होने से गांव में दहशत का माहौल है। लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मौत कैसे हो रही है। मंगलवार को इस पूरे मामले की जानकारी स्थानीय सेविका ने स्वास्थ्य विभाग व प्रखंड प्रशासन को दी है। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम जांच के लिए गांव पहुंची। विभाग इस बात की जांच कर रहा है कि कहीं बच्चों में चमकी बुखार जैसा लक्षण तो नहीं है। लोगों की माने तो हल्का बुखार के साथ मौत से पहले बच्चों को दो तीन बार उल्टी भी होती रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.